स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। वेस्ट वाइज सिटीज टूल यानी डब्ल्यू ए सी टी शब्द कभी-कभी समाचारों में किस संदर्भ में देखा जाता है? ए खाद्य एवं कृषि संगठन, बी संयुक्त राष्ट्र मानव बस्तियों का कार्यक्रम, सी विश्व स्वास्थ्य संगठन या डी संयुक्त राष्ट्र पर्यटन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी संयुक्त राष्ट्र मानव बस्तियों का कार्यक्रम। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। वेस्ट वाइज सिटीज टूल संयुक्त राष्ट्र मानव बस्तियों कार्यक्रम ने waste wise cities tool launch किया है। यह एक नवीन उपकरण है जिसका उपयोग शहर अपने नगरपालिका ठोस अपशिष्ट प्रबंधन प्रदर्शन के मूल्यांकन और सुधार के लिए कर सकते हैं। यह शहर में अपशिष्ट प्रवाह और मात्रा का एक चित्र प्रदान करता है तथा नियंत्रित सुविधाओं में उत्पन्न, एकत्रित एवं प्रबंधित अपशिष्ट पर डेटा एकत्र करता है। इसे अफ्रीकी स्वच्छ शहर मंच और वेस्ट वाइज सिटीज अभियान के तहत विकसित किया गया था। अतः विकल्प बी सही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। निम्नलिखित में से कौन से देश SAARC और बिम्स्टेक दोनों में समान है? एक श्रीलंका, दो भूटान, तीन बांग्लादेश, चार म्यांमार। नीचे दिए गए कूट का उपयोग करके सही उत्तर चुनिए। ए केवल एक, दो और तीन, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक और चार, डी एक, दो, तीन और चार। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक, दो और तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। SAARC और बिम्स्टेक दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन में आठ सदस्य देश शामिल हैं, अर्थात अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, भारत, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। बहुक्षेत्रीय तकनीकी एवं आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी पहल में सात सदस्य देश शामिल हैं, अर्थात बांग्लादेश, भूटान, भारत, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका और थाईलैंड। पांच सदस्य देश अर्थात भारत, नेपाल, श्रीलंका, भूटान और बांग्लादेश दोनों समूहों में समान है, अतः विकल्प ए सही है। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक यानी RBI के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह मौद्रिक नीति का निर्माण, कार्यान्वयन एवं निगरानी करता है। दो, यह देश में आम जनता की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए भुगतान प्रणालियों के सुरक्षित एवं कुशल तरीकों को प्रस्तुत करता है और उन्हें उन्नत भी बनाता है। तीन, यह केंद्र और राज्य सरकारों के लिए व्यापारिक बैंकिंग कार्य करता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल तीन, डी एक, दो और तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी एक, दो और तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। भारतीय रिजर्व बैंक यानी RBI के मुख्य कार्य हैं मौद्रिक प्राधिकरण, यह मौद्रिक नीति का निर्माण, कार्यान्वयन और निगरानी करता है, अतः कथन एक सही है। भुगतान एवं निपटान प्रणालियों का नियामक तथा पर्यवेक्षक, यह देश में बड़े पैमाने पर जनता की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए भुगतान प्रणालियों के सुरक्षित एवं कुशल तरीकों को प्रस्तुत करता है और उन्हें उन्नत भी बनाता है, अतः कथन दो सही है। सरकार का बैंकर, यह केंद्र और राज्य सरकारों के लिए व्यापारी बैंकिंग कार्य करता है, अतः कथन तीन सही है।
अगला प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन के विवाद निपटान तंत्र के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, मंत्रिस्तरीय सम्मेलन डब्ल्यूटीओ सदस्यों के बीच विवादों से निपटने के लिए विवाद निपटान निकाय के रूप में आयोजित किया जाता है। दो, विश्व व्यापार संगठन का विवाद निपटान तंत्र एक दो सदस्यीय प्रक्रिया है जिसमें एक पैनल और एक अपीली निकाय शामिल है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। विश्व व्यापार संगठन का विवाद निपटान तंत्र। सामान्य परिषद डब्ल्यूटीओ सदस्यों के बीच विवादों से निपटने के लिए विवाद निपटान निकाय के रूप में बुलाई जाती है, अतः कथन एक सही नहीं है। विवाद निपटान तंत्र एक दो स्तरीय प्रक्रिया है जिसमें एक पैनल और एक अपीली निकाय शामिल है, अतः कथन दो सही है। डब्ल्यूटीओ सदस्य विवाद को निपटाने के लिए एक पैनल की स्थापना का अनुरोध कर सकते हैं। पैनल एक रिपोर्ट जारी करेगा जिस पर बाद में कानून के प्रश्नों पर डब्ल्यूटीओ के अपीली निकाय के समक्ष अपील की जा सकेगी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा स्टॉक मार्केट में पंप एंड डंप योजना का सबसे अच्छा वर्णन करता है? ए, रणनीतिक निवेश के माध्यम से स्टॉक मूल्य बढ़ाने का एक वैध तरीका। बी, किसी स्टॉक की कीमत को कृत्रिम रूप से बढ़ाने और फिर उसे अधिक मूल्य पर बेचने की प्रथा। सी, कंपनियों द्वारा अपने स्वयं के शेयरों को वापस खरीदने के लिए उपयोग की जाने वाली एक विधि।
डी यह दीर्घकालिक निवेशकों द्वारा स्टार्टअप के शेयरों को धारण करने के लिए उपयोग की जाने वाली रणनीति है।
इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। पंप एंड डंप योजना। शेयर बाजार में पंप एंड डंप योजना एक प्रकार की हेरफेर गतिविधि है जिसमें झूठी और भ्रामक जानकारी के माध्यम से स्टॉक की कीमत को कृत्रिम रूप से बढ़ाया जाता है ताकि स्टॉक को बढ़ी हुई कीमत पर बेचा जा सके और निवेशकों को भारी नुकसान हो। स्टॉक को चर्चा में लाने और निवेशकों को आकर्षित करने के लिए आक्रामक तरीके से प्रचारित किया जाता है। यह एक बार जब स्टॉक की कीमत पर्याप्त रूप से बढ़ जाती है तो बढ़ी हुई कीमतों पर बिक्री शुरू हो जाती है। विक्रय दबाव के कारण स्टॉक की कीमत में भारी गिरावट आ जाती है, जिससे अक्सर निवेशकों को भारी नुकसान उठाना पड़ता है क्योंकि स्टॉक अपने वास्तविक मूल्य पर या उससे भी कम पर वापस आ जाता है। अतः विकल्प बी सही है। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसने भारतीय चिकित्सा परिषद का स्थान लिया। दो, इसमें पांच स्वायत्त बोर्ड शामिल है। तीन, एनएमसी द्वारा प्रदान की गई मेडिकल डिग्रियां विश्व स्तर पर मान्यता प्राप्त है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग एनएमसी भारत में चिकित्सा शिक्षा और अभ्यास के लिए सर्वोच्च नियामक निकाय है। एनएमसी की स्थापना वर्ष 2020 में राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग अधिनियम 2019 द्वारा भारतीय चिकित्सा परिषद के स्थान पर की गई थी, अतः कथन एक सही है। एनएमसी में चार स्वायत्त बोर्ड शामिल है, स्नातक चिकित्सा शिक्षा बोर्ड, स्नातकोत्तर चिकित्सा शिक्षा बोर्ड, चिकित्सा मूल्यांकन और रेटिंग बोर्ड तथा नैतिकता एवं चिकित्सा पंजीकरण बोर्ड। अतः कथन दो सही नहीं है। एनएमसी चिकित्सा शिक्षा और प्रशिक्षण के मानकों और गुणवत्ता, चिकित्सकों के पंजीकरण तथा नैतिकता एवं चिकित्सा संस्थानों के मूल्यांकन और रेटिंग को भी नियमित करता है। एनएमसी ने प्रतिष्ठित विश्व चिकित्सा शिक्षा महासंघ से मान्यता प्राप्त की है, जिसका अर्थ है कि एनएमसी द्वारा प्रदान की गई चिकित्सा डिग्रियों को विश्व स्तर पर मान्यता प्राप्त है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, नैनो उर्वरकों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, नैनो उर्वरकों में एक से सौ एनएम के बीच के नैनो स्केल की सामग्री शामिल होती है। दो, ये उर्वरकों की अत्यधिक कुशल प्रकार है जो फसलों को नाइट्रोजन जैसे पोषक तत्व प्रदान करते हैं। तीन, नैनो उर्वरकों का छोटा आकार पौधों की कोशिकाओं में प्रवेश की उनकी क्षमता में बाधा उत्पन्न करता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक और दो, बी केवल एक और तीन, सी केवल दो, डी केवल तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी केवल तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। नैनो उर्वरक। नैनो उर्वरकों में एक से सौ एनएम के बीच के नैनो स्केल की सामग्री शामिल होती है, अतः कथन एक सही है। ये उर्वरकों के अत्यधिक कुशल प्रकार हैं जो फसलों को नाइट्रोजन जैसे पोषक तत्व प्रदान करते हैं, अतः कथन दो सही है। इन छोटे आकार वाले नैनोकणों का पौधों की कोशिकाओं में अधिक आसानी से प्रवेश होने के साथ पौधों को प्रत्यक्ष रूप से पोषक तत्व प्राप्त होते हैं, अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे भारत में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संस्था के रूप में स्थापित किया गया था। दो, इसका मुख्य उद्देश्य देश में सॉफ्टवेयर निर्यात को बढ़ावा देना है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क। भारतीय सॉफ्टवेयर प्रौद्योगिकी पार्क की स्थापना इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में एक स्वायत्त संस्था के रूप में की गई थी, अतः कथन एक सही नहीं है। इसका मुख्य उद्देश्य देश में सॉफ्टवेयर निर्यात को बढ़ावा देना है, अतः कथन दो सही है। सॉफ्टवेयर निर्यातक समुदाय के लिए एसटीपीआई द्वारा प्रदान की जाने वाली सेवाओं में डेटा संचार सेवाएं, इंक्यूबेशन सुविधाएं, प्रशिक्षण और मूल्यवर्धित सेवाएं शामिल हैं। अगला प्रश्न है, लोकसभा अध्यक्ष के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, वह सदन उसकी समितियों और सदस्यों के अधिकारों और विशेषाधिकारों का संरक्षक होता है। दो, वह भारतीय संसदीय समूह के पदेन अध्यक्ष के रूप में कार्य करता है। तीन, वह सदन के भीतर भारत के संविधान के प्रावधानों का अंतिम व्याख्याता होता है।
उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल तीन, डी एक, दो और तीन। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, एक, दो और तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा अध्यक्ष सदन उसकी समितियों और सदस्यों के अधिकारों तथा विशेषाधिकारों का संरक्षक होता है, अतः कथन एक सही है। किसी विशेषाधिकार के प्रश्न को परीक्षण, जांच और रिपोर्ट के लिए विशेषाधिकार समिति को भेजना पूर्णतः लोकसभा अध्यक्ष पर निर्भर करता है। लोकसभा अध्यक्ष भारतीय संसदीय समूह के पदेन अध्यक्ष के रूप में कार्य करता है, जो अंतर संसदीय संबंधों को सुविधाजनक बनाता है, अतः कथन दो सही है। लोकसभा अध्यक्ष सदन के भीतर भारत के संविधान, लोकसभा की प्रक्रिया और कार्य संचालन के नियमों, संसदीय मिसालों के प्रावधानों का अंतिम व्याख्याकार होता है, अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, अधिकृत आर्थिक ऑपरेटर कार्यक्रम के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह विश्व व्यापार संगठन के तत्वाधान में शुरू की गई एक वैश्विक पहल है। दो, इसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय आपूर्ति श्रृंखला की सुरक्षा को बढ़ाने के साथ वैध वस्तुओं की आवाजाही को सुविधाजनक बनाना है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। अधिकृत आर्थिक ऑपरेटर यानी एईओ कार्यक्रम। एईओ कार्यक्रम विश्व सीमा शुल्क संगठन के एसएएफए मानकों के ढांचे के तहत वैश्विक व्यापार को सुरक्षित और सुविधाजनक बनाने के लिए शुरू की गई एक वैश्विक पहल है। अतः कथन एक सही नहीं है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य वस्तुओं की अंतर्राष्ट्रीय आवाजाही के दौरान सुरक्षा उपायों को मजबूत करना तथा वैध वस्तुओं की आवाजाही को सुविधाजनक बनाना है। अतः कथन दो सही है। एईओ दर्जा प्राप्त इकाई को विश्वसनीय व्यापारिक साझेदार माना जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। एक, कृषि उत्पाद, दो, बैंकिंग, तीन, बौद्धिक संपदा अधिकार, चार, निवेश। उपर्युक्त में से किसे मुक्त व्यापार समझौतों यानी FTA के अंतर्गत शामिल किया जा सकता है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो और तीन, सी केवल एक, दो और चार, डी एक, दो, तीन और चार। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, एक, दो, तीन और चार। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मुक्त व्यापार समझौते यानी FTA यह दो या दो से अधिक देशों या व्यापारिक ब्लॉकों के बीच की व्यवस्थाएं हैं, जो मुख्य रूप से उनके बीच पर्याप्त व्यापार पर सीमा शुल्क और गैर टैरिफ बाधाओं को कम करने या समाप्त करने के लिए सहमत होती है। FTA में सामान्यतः वस्तुओं का व्यापार जैसे कृषि या औद्योगिक उत्पाद या सेवाओं का व्यापार जैसे बैंकिंग, निर्माण, व्यापार आदि शामिल होता है। FTA में बौद्धिक संपदा अधिकार यानी आईपीआर, निवेश, सरकारी खरीद और प्रतिस्पर्धा नीति आदि जैसे अन्य क्षेत्र भी शामिल हो सकते हैं। अतः विकल्प डी सही है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को।
Casualty Investigation Code शब्द कभी-कभी समाचारों में किस संदर्भ में देखा जाता है? एक, गाजा में इजरायली कार्रवाई की जांच के लिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय द्वारा दिशा निर्देश। बी, यूक्रेन में रूस का मुकाबला करने के लिए नाटो देशों द्वारा बनाई गई कार्य योजना। सी, समुद्री घटना की सुरक्षा जांच। या डी, जलवायु परिवर्तन के कारण पृथ्वी पर जीवों का विलुप्त होना। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।